नेक्स्ट देख लेते हैं, हमारे पास क्वेश्चन नंबर 33 कहता है कि मैं हूँ टेंजेंट हाइपरबोलिक। तो टेंजेंट हाइपरबोलिक का आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास इसका डेरिवेटिव क्या है। इसका डेरिवेटिव हमारे पास है सीकन स्क्वायर हाइपरबोलिक, ठीक है। तो याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। तो यह हो जाएगा हमारे पास partial f by partial x। सबसे पहले ये फाइंड करेंगे तो टेंजेंट का हमारे पास क्या है डेरिवेटिव, सीकन स्क्वायर हाइपरबोलिक, मतलब सीकन हाइपरबोलिक स्क्वायर, ठीक है, हाइपरबोलिक स्क्वायर। तो ये हो जाएगा हमारे पास ब्रैकेट वैसे का वैसा रहेगा 2y plus 3z। अब हम लोग पार्शियल बाय पार्शियल x ले लेंगे with respect to this bracket. याद होना चाहिए जब भी हमारे पास कोई ब्रैकेट आए तो ब्रैकेट का दोबारा से पार्शियल बाय पार्शियल जो भी है वेरिएबल वो फाइंड करना चाहिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा x plus 2y plus 3z, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम लोग देख लें तो हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा, अच्छा अब मैं ग्रीन मार्कर यूज़ करूँगी क्योंकि इसमें इंक ज़्यादा हो गई है तो ये काफ़ी इंक छोड़ दी है। अच्छा ये देख लेंगे, ये हो जाएगा हमारे पास secant hyperbolic x plus 2y plus 3z and साथ में अगर यहाँ पर देखें विद रिस्पेक्ट टू x कर रहे हैं तो x का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा 1 and this will become 0। जब तक हमारे पास प्रोडक्ट में ना हो वो चीज़ कांस्टेंट नहीं रहती, याद रखिएगा। अगर आप लोग बोलें कि कभी कभी मैम क्या करती हैं कि x y और z होता है तो x के रिस्पेक्ट से करी तो x को 1 लिख देती हैं, इन दोनों को कांस्टेंट कर देती हैं, क्योंकि ये हमारे पास क्या होते हैं प्रोडक्ट में कांस्टेंट होते हैं, बट जब प्लस माइनस डिवीजन वगैरह में आए तो वो क्या हो जाते हैं ज़ीरो हो जाते हैं। ओके, इस बात को याद रखिएगा। शायद मैं शुरू में बताना भूल गई, लेकिन जो एग्जाम्पल होगी मैंने उसमें बताई होगी, ठीक है। एंड बार बार मैं मेंशन करती हूँ तो अब आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि हम लोग किस तरह से कौन सी चीज़ करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारे पास 1 आ जाएगा, 1 को लिखने की ज़रूरत नहीं है एंड हमारे पास आंसर आ चुका है फर्स्ट वाला। अब सेकंड की बात करें तो इसी में चेंजेस करेंगे एंड सेकंड का आंसर निकालेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास y, with respect to y find करेंगे। अब यहाँ पर देखें ये वाली चीज़ तो कंटिन्यू रहेगी, अब हम लोग इस तरह चेंजेस करेंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास विद रिस्पेक्ट टू y कर रहे हैं तो x will become 0, z will become 0, यहाँ पर क्या हो जाएगा 2 रह जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारे पास 2। अब इस 2 को आप आगे भी लिख सकते हैं तो ये हो जाएगा हमारे पास 2, ठीक है। इसको यहाँ से हटा दीजिए तो ये हो जाएगा हमारे पास 2 और ये हमारे पास आंसर भी हो जाएगा, ठीक है। अब ये तो y से हो गया, अब हम लोग विद रिस्पेक्ट टू z करेंगे तो z का किस तरह से सॉल्व होगा, तो यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं z, यहाँ पर ले लेते हैं z। अब ये नीचे आ जाएगा तो यहाँ पर 2 तो है नहीं, तो यहाँ पर ये नीचे आ जाएगा। अब हम लोग विद रिस्पेक्ट टू z कर रहे हैं तो x will become 0, y will become 0 and z will become 3, क्योंकि z का डेरिवेटिव 1 है और 3 है ऑलरेडी, तो यहाँ पर 3 आ जाएगा। अब इस 3 को आप पीछे लिखें, ये तो यहाँ पर solution में पीछे, हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे तो नेक्स्ट स्टेप में आगे लिख लेंगे, और मैंने एक स्टेप छोड़ दिया है ताकि हमारे स्टेप कम हो जाए और वीडियो भी थोड़ी सी छोटी हो जाए। इतनी बड़ी बड़ी हमारे पास exercise है और सबके पेपर्स हैं और सबको पेपर के टाइम पर ही रिक्वेस्ट याद आती है कि भाई हमारा पेपर है, हमें ये वाला चैप्टर करवा दें, ठीक है ना। नेक्स्ट टाइम बिल्कुल भी लास्ट वाली जो टाइमिंग की रिक्वेस्ट है वो बिल्कुल नहीं मानी जाएगी, शुरू से बताइएगा, ओके।
तो हम लोग आ गए हैं क्वेश्चन नंबर 34 पर। यहाँ पर हमारे पास साइन हाइपरबोलिक गिवन है और साइन हाइपरबोलिक का हमारे पास डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस हाइपरबोलिक, ठीक है। तो partial f by partial x को फाइंड करने जा रहे हैं यहाँ पर हम लोग। तो साइन का क्या हो जाएगा, कॉस हाइपरबोलिक हो जाएगा, ब्रैकेट बिल्कुल वैसे का वैसे ही रह जाएगा। और मैंने आपको बताया ब्रैकेट का दोबारा से पार्शियल डेरिवेटिव ले लेंगे तो ये हो जाएगा पार्शियल बाय पार्शियल एक्स, ये हो जाएगा x y minus z square. अब हम लोग विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं तो यहाँ पर एक्स हमारे पास क्या है, 1 हो जाएगा एंड वाई कांस्टेंट रहेगा एंड जो z है वो z will become 0, तो यहाँ पर हमारे पास y आ जाएगा। तो ये हो जाएगा, हम लोग लिख देंगे इसको cos hyperbolic x y minus z square, वैसे का वैसे आ जाएगा, यहाँ पर y आ जाएगा। तो अब इस y को आप आगे लिख लें तो ज़्यादा प्यारा लगेगा, ठीक है। तो हम लोग इसको आगे लिखते हैं थोड़ा सा प्यारा लगने के लिए एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए। तो यह हो जाएगा हमारे पास partial f by partial x। अब इसी में चेंजेस करेंगे, नेक्स्ट फाइंड करेंगे पार्शियल बाय पार्शियल y। तो इसको हम लोग रेज कर देंगे एंड हमारे पास जो चीज़ हो जाएगी वो हो जाएगी यहाँ पर x की जगह y। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे पार्शियल बाय पार्शियल y, यहाँ पर भी हम लोग y कर देंगे तो हमारे पास आंसर यही, ये चीज़ तो कंटिन्यू रहेगी तो इसको कंटिन्यू रखेंगे, ये हो जाएगा cos hyperbolic x y minus z square, ठीक है। अब हम लोग y के रिस्पेक्ट से कर रहे हैं तो y हमारे पास 1 हो जाएगा और x हमारे पास कांस्टेंट रह जाएगा and z will become 0। तो यहाँ पर हम लोग के पास क्या आ जाएगा, x आ जाएगा। तो x को अगर यहाँ पर लिखे तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत रहेगा, तो इसको हम लोग यहीं पर लिख देते हैं because order भी एक चीज़ होती है, तो हम लोगों ने वो चीज़ को मेनटेन किया है एंड ये हमारे पास पार्शियल बाय पार्शियल y हो गया। अब नेक्स्ट फाइंड करेंगे एंड वो हमारे पास क्या है, z है, तो यहाँ पर हम लोग z को लिख लेंगे, ब्लैक से करते हैं तो ये हो जाएगा हमारे पास z और ये हो जाएगा हमारे पास z। हमारे पास कौन सी चीज़ कंटिन्यू रहेगी, ये हो जाएगा cos hyperbolic x y minus z square and ये हमारे पास क्या हो जाएगा, विद रिस्पेक्ट टू z कर रहे हैं तो x will become 0 and y will become 0, तो ये दोनों हो जाएंगे 0। एंड z की बात आ रही है तो z हमारे पास क्या है, z square है, 2 नीचे आ जाएगा, z 2z हो जाएगा। एंड साइन पे ध्यान दीजिए, साइन हमारे पास माइनस है तो यहाँ पर भी माइनस आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ना हो माइनस हो आप प्लस में लिखें और खुश हो जाए कि हमने सही सॉल्व किया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं चलेगा। अगर प्लस है तो फिर ठीक है, ना लिखे प्लस, बट अगर माइनस है तो माइनस को लिखना इंपॉर्टेंट है, इसी से हमारे पास आंसर है वो पॉजिटिव नेगेटिव में चेंज हो जाता है। अब यहाँ पर हमारे पास डेरिवेटिव क्या आ गया, -2z, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे -2z। अगर यहाँ पर आप लोग लिख रहे हैं तो यहाँ पर प्यारा नहीं लग रहा भाई, यहाँ पर शिफ्ट कर दो तो आगे प्यारा लगे, तो ये हो जाएगा -2z cos hyperbolic x y plus minus z square, ठीक है। तो अब हमने क्वेश्चन आंसर को प्यारा कर दिया और ये आंसर हमारे पास सॉल्व हो चुका है। नेक्स्ट चलते हैं बुक की तरफ। सबसे पहले बुक को देख लेते हैं कि बुक हमसे मांग क्या रहा है नेक्स्ट क्वेश्चंस में, ठीक है। तो ये हमारे पास हो जाएगा 34 क्वेश्चन। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की तरफ। तो यहाँ पर अगर हम लोग बुक को देख लें तो बुक हमसे कुछ कह रहा है, कहता है हम फाइंड करें 35 to 40 partial derivative of the function with respect to each variable। यानी यहाँ पर हमें वेरिएबल चेंज दिए हैं एंड मैंने आपको बताया है कि अगर आपको कोई चीज़ का कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है तो अगर आपको वेरिएबल कुछ भी दे दो तो आप उसको फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पर वेरिएबल है टी और अल्फ़ा, U V something alpha alpha हमें दिए गए हैं, ठीक है। तो हम लोग विद रिस्पेक्ट टू इसके फाइंड करेंगे, क्योंकि हम लोग काफ़ी जम गए हैं पार्शियल डेरिवेटिव्स में, काफ़ी सारे क्वेश्चन हमने फाइंड कर लिए। तो अब अगर हमें कोई भी उन्होंने वेरिएबल दिया होगा तो हम लोग उसको फाइंड कर सकते हैं। एंड अगर आप उस वेरिएबल में कंफ्यूज हो रहे हैं तो आप क्या करें, एक्स और वाई को इसी वेरिएबल्स को एक्स और वाई समझ के सॉल्व कर लें, एंड then फिर आप जो आंसर है ना तो उसमें फिर आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो आप कंफर्म करने के लिए भी उसको एक्स और वाई में सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन आप ऐसा ना करें क्योंकि हमने यहाँ पर काफ़ी दफ़ा कर लिया है और प्रैक्टिस हमें परफेक्ट बनाती है। प्रैक्टिस हो चुकी है तो परफेक्ट बन चुके हैं, तो यहाँ पर हम लोग किसी भी वेरिएबल में इसको फाइंड कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 35 से। तो क्वेश्चन नंबर 35 की तरफ आ गए हैं। जो फर्स्ट हमारे पास वेरिएबल गिवन है वो टी और अल्फा गिवन है, और अगर यहाँ पर देखें तो पाई भी है, तो पाई जो है वो हमारे पास कांस्टेंट रहेगा। याद रखिए जब भी कोई ऐसी चीज़ आ जाती है जिसमें हमें यहाँ पर फंक्शन में वेरिएबल ना दिया गया हो और यहाँ पर अंदर गिवन हो तो वो कांस्टेंट रहेगी, ठीक है। तो solution स्टार्ट करते हैं। मैंने solution यहाँ पर लिख दिया काफ़ी दिनों बाद। यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे पार्शियल एफ बाय पार्शियल, हम लोग फाइंड करेंगे टी से सबसे पहले, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या हो जाएगा, अगर हम लोग देखें कॉस का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस साइन होता है, तो माइनस साइन और ये जो ब्रैकेट है ये बिल्कुल वैसे का वैसे ही आ जाएगा। एंड then फिर हम लोग पार्शियल बाय पार्शियल एक्स लेंगे विद the bracket. याद रखिए ब्रैकेट को कभी ना भूलिएगा, ठीक है। ब्रैकेट कभी हम लोग partial f by partial x लेते हैं तो ये हो जाएगा 2 पाई टी माइनस अल्फा। अब हम लोग with respect to x find कर, अच्छा विद रिस्पेक्ट टू एक्स मैंने लिख दिया, देखें आदत है ना, आदत से मजबूर। With respect to t, with respect to t find कर रहे हैं तो ये जो टी है हमारे पास क्या दे देगा, 1 दे देगा। हमारे पास आंसर में क्या रह जाएगा, 2 और पाई, ठीक है। तो ये हमारे पास इसका डेरिवेटिव हो गया। अल्फा हमारे पास अननोन है तो इसको हम लोग 0 कर देंगे because ये हमारे पास विद रिस्पेक्ट टू टी नहीं आ रहा। तो यहाँ पर हम लोग ने कर दिया है डेरिवेटिव। अब इसका आंसर लिख लेते हैं। ये 2 पाई है, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा minus sine 2 pi t minus alpha, वैसे का वैसा रहेगा। अब यहाँ से हमारे पास 2 पाई आ गया। अब 2 पाई यहाँ पर बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं लग रहा है, इसको खूबसूरत बनाने के लिए हम लोग इसको यहाँ पर लिख देंगे तो ये हो जाएगा माइनस 2 पाई साइन अल्फ़ा वगैरह वगैरह। तो ये हमारे पास आंसर कुछ इस तरह से आ गया, ठीक है। तो जो भी यहाँ पर कोई चीज़ डेरिवेटिव में आती है वो इधर भेज दिया करें ताकि वो खूबसूरत लगे, ठीक है। मैथ्स को भी खूबसूरत लगने का हक है। इसके बाद हम लोग इसको रेस कर देते हैं और इसी में चेंजेस करके नेक्स्ट पार्ट को फाइंड करेंगे, that is partial by partial alpha. तो यहाँ पर हम लोग अल्फ़ा के रिस्पेक्ट से फाइंड करेंगे। तो जो पहली वाली चीज़ है वो तो वैसी की वैसी रहेगी, यानी sine 2 alpha t minus alpha मतलब पाई, ठीक है, माइनस रहेगा। एंड अगर यहाँ पर अल्फ़ा की बात कर रहे हैं तो ये हमारे पास जीरो हो जाएगा because ये अल्फ़ा का कोई रिलेशन नहीं है इधर। एंड अगर अल्फ़ा की बात करें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, अल्फ़ा का डेरिवेटिव 1। और मैंने आपको बताया है कि साइन को बिल्कुल ना भूलिए, तो साइन हमारे पास क्या है, माइनस, तो यहाँ पर -1 आ जाएगा। एंड माइनस इंटू माइनस, यहाँ पर -1 आ जाएगा, माइनस इंटू माइनस प्लस, तो ये हो जाएगा कट, एंड ये हो जाएगा sine 2 pi t minus alpha. और हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है।
नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की तरफ। तो क्योंकि शेड्यूल जो होता है वो बहुत टाइट होता है, इस वजह से बीच बीच में ना अलग अलग सा कोर्स रह जाता है। हम लोग डिफरेंशियल इक्वेशन का कोर्स कर रहे थे और वो बीच में रह गया है, ठीक है। अब मैंने उसको पॉज पे रखा हुआ है, अब हम लोग ये चीज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास आज के क्वेश्चन। नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, चैनल को लाइक Subscribe शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you so much.